राम राम, नमस्कार सभी दोस्तों को। आज भाई आपने एक वीडियो और पहले देखी होगी जहाँ से अपना रुद्रनाथ महाराज जी आए थे, महाराज जी के आश्रम से, गांव BATTERKHEDI, ज़िला चरखी दादरी से। वहाँ मैं शादी थी मेरी सिस्टर की, उससे पहले मैं वीडियो एक बनाई थी मैंने, वो मैं मेरा महाराज जी को बोल के आया था भी मैं बीस तीस क्विंटल बाजरा डलवाऊंगा यहाँ पर। बाजरा तो मिला नहीं क्योंकि बीच में शादी का टाइम था तो बिजी हो गए थे ज़्यादा। तो अब आज चालीस बैग फीड के, मतलब सत्तर हज़ार रुपये का फीड महाराज जी के आश्रम में भाई दान किया है। और आज बहुत खुशी हुई है क्योंकि जब रुद्रनाथ को लेके आए थे ना, उस टाइम ये बोल दिया था भाई जो भी इससे कमाई होगी सीमन की, मैटिंग की तो कोई होती नहीं, वो तो फ्री है, सीमन की जो भी होगी, जितने के भी सीमन बिकेंगे उतने रुपए का फीड महाराज जी के आश्रम में डलवाया जाएगा, टाइम टाइम पे जितने भी बिकते जाएंगे। तो अब कुछ ना कुछ ज़्यादा ही डलवाया है उन पैसों से। तो और ये महाराज जी की गौशाला पूरी दिखाऊंगा आपको। और ये बैग उतारने लग रहे हैं भाई जो यहाँ सेवा करते हैं, गौ सेवक हैं जो। और ये सुबह का टाइम है, नौ बजे का, <clears throat> दस बजे का। <clears throat> ये सभी बछड़े बछड़ियाँ जो भी हैं महाराज जी के पास वो खुले घूम रहे हैं बाहर। ये उतारने लग रहे हैं भाई। कुछ खड़ के बैग थे और बाकी फीड के बैग हैं। जोध का ब्रांड फीड अपने, अ, टोहाना से हैं भाई सरदार जी, बहुत अच्छा फीड बनाते हैं। चौंतीस सौ पैंतीस सौ रुपये क्विंटल बनाते हैं और खड़ का रेट आप लोगों को पता ही है। तो भाई गौशाला में जितना भी हो सके ना आप लोग हरा चारा या खाने पीने की चीज़ें गौओं के लिए दिया कर-, दिया करो। पैसे देने का कोई औचित्य नहीं बनता। पैसे तो उनके पास गवर्नमेंट से भी आते हैं गौशाला में, जो गो ऑथराइज्ड गौशाला है। ये तो फिर भी चलो एक आश्रम है महाराज जी के पास, कोई सरकार का कोई वो नहीं है इसमें। ये आप बछड़े बछड़ियाँ देखिए, नन्हे कितने प्यारे और पूरा दूध पिलाते हैं महाराज जी। और सर्दी का टाइम है अभी भाई, बहुत सर्दी है, चार पाँच दिन में बारिश रुकी है। <clears throat> और एक मेन बात यहाँ आप लोग देखोगे ना, सफाई, ये सफाई आपको फर्श, पक्के फर्श के ऊपर भी नहीं मिलेगी। जो सफाई इस गौशाला में कच्चे में है, यहाँ बच्चे बच्चे वाले उसमें नहीं, आप सारे में दिखाऊंगा आपको। ये कम से कम पचास के करीब तो होंगे बछड़े बछड़ियाँ छोटे, चालीस पचास आराम से होंगे। ये आगे भी हैं, देखो आप, बहुत सारे हैं और बिल्कुल हरियाणा नस्ल के सभी के सभी। ये देख के भाई मतलब तबीयत खुश होती है महाराज जी के यहाँ प्रांगण में, मंदिर के प्रांगण में आते हैं जब। एक तो यहाँ पेड़ पौधे बिल्कुल नेचर से जुड़ा हुआ हर चीज़ है। और ये महाराज जी का मीणा नंदी महाराज, आपने पहले भी कई वीडियो में देखा होगा इसको। ये बहुत अच्छा नंदी महाराज है भाई, बिल्कुल शुद्ध हरियाणा ब्रीड में। आज के दिन महाराज जी के आश्रम में इसी की, इसी के बच्चे बछड़ियाँ बछड़े इसी के पल बढ़ रहे हैं। और एक ये थार पार्कर में ये बछड़ा, और एक ये जो बछड़ा है, ये जो अभी खड़ा हुआ था आगे आपने देखा था, ये बछड़ा बहुत अच्छी गाय का बछड़ा है भाई। ये राम भाई ने यहाँ छोड़ रखा है महाराज जी के पास नस्ल संवर्धन के लिए। ये शायद शायद अठारह किलो दूध की गाय का बछड़ा है जो कोने में अभी खड़ा हुआ था। और ये बाकी गोवंश, ये देखिए भाई, बिल्कुल सभी हरियाणा नस्ल के गोवंश। और एक ये सबसे मतलब महाराज जी जिसकी सेवा कर रहे हैं ना, ये बहुत बूढ़ा बैल है भाई, इसका हम्प बोलते हैं हमारे, ठुआ बोल लो, बिल्कुल गिर चुका है, बहुत बड़ी उम्र का बैल है। शायद शायद मेरे हिसाब से ये बैल कम से कम पंद्रह साल से तो ऊपर होना चाहिए, और भी ज़्यादा हो सकता है। हाइट लंबाई बहुत है बैल की। बैल किसान का एक साथी होता था भाई, अब लोगों ने खराब माटी करके धर दी। बहुत भारी भारी बैल हैं जो रोड़ा पर घूम रहे हैं आज के दिन। और एक ये शाम रंग में शुद्ध हरियाणा गोवंश। आप साफ सफाई देखो भाई, कहीं भी आपको कूड़ा करकट गोबर कहीं नहीं मिलेगा। ये देखो आप, जैसे मतलब है ना, फर्श के ऊपर भी नहीं मिलेगी इतनी सफाई। तो इस वीडियो से है ना आप ये लोग मेन देखना भी, मतलब सफाई बहुत ज़रूरी है, चाहे आप भैंस रखते हो या गाय रखते हो, सफाई देखो आप। सुबह सुबह सभी गोवंश अपने अपने बाड़ों में बाहर खुली छोड़ दी गई हैं और सफाई फिर भी देखो। और ये अभी आगे ये जो सामने खड़ी है ये गोवंश है, ये गोमाता, ये अपने भोले की, अपने रुद्रनाथ की बहन है। और इसको मैं दोबारा फिर दिखाऊंगा आपको। ये देखो यहाँ इनका खड़ भिगो दी गई है भाई, सिर्फ खड़ है महाराज जी के पास। जो भी मतलब कोई आप जैसा भाई डाल देता है अपने सेवा भाव से, वो महाराज जी खिलाते हैं। ये यहाँ भी खड़ भिगी हुई है, और ये अपने सभी बैग अपन ने उतार दिए हैं भाई, चालीस के चालीस बैग। और आगे भी परमात्मा करे सीमन अच्छे सेल होते रहें, फिर महाराज जी के पास फिर दाना चारा डाल देंगे भाई। ये गौ माता अपने रुद्रनाथ की माता है भाई, अपने भोले की माँ। ये आप देख सकते हो, पहले भी मैंने वीडियो में दिखाया था। ये ग्यारह बार बच्चा दे चुकी है और अभी महाराज जी ने बच्चा लेना बंद कर दिया है, क्योंकि शरीर से आपको ये जवान दिखाई दे रही होगी ज़रूर, पर इसके मुंह में दांत नहीं है, दांत गिरने लग गए इसके। और ये मीणे नंदी के आप बछड़े बछड़ियाँ देखो और इनकी ग्रोथ देखो भाई। तो ये कई बोलते हैं ना भाई आप इतना अच्छा काफ तैयार कैसे करते हैं, कई भाइयों के पास होते हैं ये, पर वो ये नहीं सोचते भाई ये दूध पीते हैं फुल, तब जाके ये कहीं ऐसे काफ तैयार होते हैं। ये एक एक किलो पाइया पाइया दूध में नहीं बढ़ते काफ, कम से कम गाय का बच्चा है, बछड़ी है, उसके आधे दूध पे तो उसका हक है यार, वो तो मत छीनो। ये देखो, ये है रुद्रनाथ की बहन भाई, और जो अंदर गौ माता मैंने दिखाई थी उसी की बेटी और रुद्रनाथ की बहन। एक बहन है रुद्रनाथ की डीगल गांव में है, जिसने फर्स्ट टाइम ने सत्रह किलो दूध निकाला भाई। जित्तू भाई ने उसकी वीडियो भी बनाई हुई है, और कभी टाइम लगा, कभी मौसम खुला तो मैं भी जाऊंगा। ये देखो कितना अच्छा गोवंश है महाराज जी के पास भाई। सेल महाराज जी करते नहीं हैं, ना कोई नंबर है महाराज जी का, तो ये नंबर वंबर ये मत मांगे, कोई कांटेक्ट नहीं है। मैं गया था, मुझे भी नहीं मिले आज, शायद कहीं बाहर गए हुए थे भैया। बड़ी आत्मा तृप्त हो गई, आत्मा खुश हो जाती है मेरी तो यहाँ जाके। और एक और बारंबार पूरी ज़िंदगी धन्यवाद रहेगा महाराज जी का, जिन्होंने मेरे को रुद्रनाथ दिया भाई। नहीं तो ऐसा नंदी तैयार करने में, पहली बात तो इतना भारी नंदी, इतना हैवी तैयार ही नहीं होता, और होता भी तो कम से कम भाई वो जब तक बड़ा होता ना, वो चार पाँच लाख रुपए में तैयार होता। महाराज जी ने मेरे को भाई एक मतलब बिल्कुल फ्री दिया था भाई। मैं अपनी मर्जी से कुछ उस टाइम भी पंद्रह बीस बोरी खड़की डाल के आया था, और टाइम टाइम पर फिर देते रहेंगे भाई ज़रूर, जितनी हमारे में क्षमता है वो ज़रूर देंगे भाई। ये जो गोवन साहब देख रहे हो, ये इधर बच्चे दिए हुए हैं इन्होंने सभी ने, ये ब्याई हुई जितनी हैं ये अलग हैं, कुछ बाहर हैं जंगल में गई हुई हैं। ये फर्स्ट टाइमर ब्याएगी। और एक इनमें बहुत शानदार गोवन साहब को ये सामने दिखाई दे रही होगी। ये देखिए, ये जिसके बड़े बड़े सींग हैं, ये अभी इधर बोल रहे हैं इसको एक बार। <coughs> ये देखो भाई सभी कितनी शानदार, और कोई भूखी नहीं भाई। कम से कम दो सौ ढाई सौ गोवंश है महाराज जी के पास, कोई मतलब आपको भूखी नहीं दिखाई देगी भी, कोई कमज़ोर, कोई इस टाइप की, मतलब सभी को फुल सेवा होती है यहाँ।
ए, ये सामने वाली गोवंश जो है, ये देखिए आप कितनी ये गोवंश बैल जैसी गौ माता है भाई, फुल हाइट लंबाई की और थन क्वालिटी देखो इस गाय की आप, और बॉडी स्ट्रक्चर ये है भाई शुद्ध हरियाणा। ये जो पुरानी ओल्ड ब्लड लाइन होती थी ना, ये चौथे पांचवें ब्यात में बताई, और इसका फिर भी आप बॉडी स्ट्रक्चर देख सकते हो। ये पीठ देखो इस गाय की आप, वो, वो सामने श्याम रंग की देखो आप सामने, एक और श्यामा कलर की, ये बहुत तगड़ी तगड़ी हाइट लंबाई की गाय है सभी भाई। एक ये बूढ़ी गाय है, ये देखो इसका हम्प गिर चुका है बेचारी का। तो भाई बहुत अच्छा लगा, और आपको वीडियो कैसी लगी बताना भाई।